Hi guys, this is Babeeta and welcome back to my channel The Divine Light of Tarot. Guys, आज का जो वीडियो उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि भोले शंकर, भगवान भोले शंकर आपको क्या मैसेज दे रहे हैं। आज सावन का पहला सोमवार है, आज से सावन का महीना स्टार्ट हो गया और Bhagwan Bholenath आपको क्या मैसेज दे रहे हैं इस रीडिंग के थ्रू। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप personal reading लेना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो जो Bhagwan Bholenath हैं वो बहुत दयालु हैं, बहुत जल्दी एक लोटा जल चढ़ाने से ही जो है वो बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। और जो भोलेनाथ की भक्ति करता है, ऐसा कहा जाता है कि जो भी इंसान भोलेनाथ की भक्ति करता है, ज़रूरी नहीं कि उसको जल्द ही मिल जाए उसकी भक्ति का फल, हो सकता है कई सालों लग जाते हैं। तो लक्ष्मी जी, अगर विष्णु भगवान कहेंगे लक्ष्मी जी से कि आप मेरे उस भक्त के घर चली जाओ, तो लक्ष्मी जी उस भक्त के घर नहीं जाएंगी, बल्कि अगर शिव शंकर भोलेनाथ अगर लक्ष्मी जी से कहें कि आपको मेरे उस भक्त के घर जाना है, भक्त के पास जाना है, तो वो दौड़ी दौड़ी चली आती हैं। तो Bhagwan Bholenath की भक्ति की ये जो है महिमा है। भले ही कुछ साल लग जाएं, कुछ महीनों लग जाएं, लेकिन वो कभी ना कभी आपको लक्ष्मी इसे सुख समृद्ध जरूर करते हैं। तो भोलेनाथ जो है ना वो बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। आप एक लोटा जल अगर उनको चढ़ा देते हो भक्ति भाव से, तो उससे भी वो प्रसन्न हो जाते हैं। साथ साथ भोलेनाथ अगर आपके घर में, मतलब भोलेनाथ की वो महिमा है कि अगर आपके घर में वास्तु दोष है और आप, आप किसी वास्तु दोष से पीड़ित हो और आप इतने सक्षम नहीं हो कि आप उस वास्तु दोष को ठीक कर सको, तो आप अपने घर से एक लोटा जल लेकर जाओ और भोलेनाथ को डेली चढ़ाओ। अपने घर का जल होना चाहिए, आपकी रसोई का जल होना चाहिए, आपके मटके का, आपके गुंड का जो है वो जल होना चाहिए। अगर वो आप समर्पित करते हो तो भोलेनाथ जो है वो प्रसन्न होते हैं। साथ साथ अगर आपका कोई शत्रु है और आप किसी शत्रु से बहुत परेशान हो, तो आपको नींबू से जो है अभिषेक करना है, नींबू के रस से जो है अभिषेक करना है भोलेनाथ का, और दुश्मन का नाम लेना है। पांच सोमवार आपको करना है, वो शत्रु आपका आपको दिखेगा भी नहीं, है ना। तो भोलेनाथ की वो महिमा है। भोलेनाथ का जो पंचाक्षरी मंत्र है वो है ओम नमः शिवाय।
और जो महापुराण के हिसाब से जो बीज मंत्र है, शायद अब बीज मंत्र तो नहीं कहूँगी, अब कंफर्म नहीं है, लेकिन हाँ महाशिव पुराण का जो मंत्र है वह है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। तो ये भी बहुत प्रभावशाली मंत्र है, आप इसका भी जाप कर सकते हैं। आप पंचाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय का जितना आप जाप करेंगे आपके मन में जो है शांति का अनुभव करेंगे, आपका मन शांत होगा और सारी समस्याओं का आपकी समाधान हो जाएगा। तो भोलेनाथ की पूजा कीजिए, भक्ति कीजिए, उनकी भक्ति में लीन हो जाइए और जो भी समस्या है सारी समस्याएं भूल कर अगर आप इस सावन में भोलेनाथ की पूजा अर्चना करते हैं तो वो सारी कष्ट आपके, सारी विपदाएं, सारी परेशानियां जो है वो दूर हो जाएंगी। ये मेरा विश्वास है Bhagwan Bholenath के लिए। तो भोलेनाथ आपको आज क्या मैसेज दे रहे हैं, इन कार्ड्स के थ्रू हम देखेंगे कि भोलेनाथ क्या आपको संदेश दे रहे हैं, आपको क्या गाइडेंस दे रहे हैं। तो पहला जो कार्ड आया है बी माइंडफुल ऑफ कॉन्फ्लिक्ट। एक एक कार्ड को मैं आपको समझाऊंगी, तो सारे कार्ड्स निकल जाएं। तो नेक्स्ट जो कार्ड है वो है spend the day with God, forgive yourself, follow your dreams. तो Bhagwan Bholenath आपको क्या कार्ड्स के थ्रू मैसेज दे रहे हैं आज, क्या मैसेज है? Notice that special person. Bhagwan Bholenath आपको क्या मैसेज दे रहे हैं? तो यहाँ पर जो कार्ड आ रहा है see God in all things, observe your attitude, change direction और take steps to get healthy. तीन कार्ड और लूँगी मैं। नोटिस सटल चेंजेस और practice the art of transformation और ईट हेल्थफुल फूड्स। तो यहाँ पर मैंने एक एक करके कार्ड्स जो निकाले हैं आपके लिए। तो सबसे पहला जो कार्ड है बी माइंडफुल ऑफ कॉन्फ्लिक्ट का। तो जिस भी चीज़ से रिलेटेड, जिस व्यक्ति से रिलेटेड आपका कॉन्फ्लिक्ट है उसके बारे में आप सोचिए, माइंडफुल रहिए। क्या उनसे जो आपका कॉन्फ्लिक्ट है वो सही है, उन चीज़ों को एनालाइज कीजिए। कहीं ऐसा तो नहीं आप जो है गलत चीज़ों के ऊपर आप कॉन्फ्लिक्ट उस इंसान से रखे हुए हो। तो इस चीज़ को असेस करने की बहुत ज़रूरत है। जो भी आपका इशू है उसको बहुत ध्यान से समझिए कि उस इंसान से आपका इशू किस बात को लेकर है।
Spend the day with God, आपको अपना दिन जो है वो ईश्वर के साथ व्यतीत करना है। तो आपको जो है या तो आप दिन की शुरुआत करें या दिन का कुछ समय जो है वो ईश्वर के साथ व्यतीत करें। एक समय आप निर्धारित कीजिए जिस समय में आप या तो मंत्रा चैंटिंग करें या आप मेडिटेशन कीजिए, ध्यान कीजिए, है ना, या आप जो है कोई होली बुक्स आप पढ़िए। मतलब आप जो दिन है, दिन का कुछ समय जो है वो आप जो है ईश्वर के साथ बिताएं, ईश्वर के नाम के साथ बिताएं, ईश्वर के ध्यान के साथ बिताएं। तो यहाँ पर कुछ पार्ट्स, कुछ समय आपको दिन का जो है ईश्वर के साथ बिताना है, ईश्वर की पूजा आराधना में बिताना है। साथ साथ फॉरगिव योरसेल्फ, अपने आप को माफ़ करना है। तो आपको जो है अपने आप को भी माफ़ करना है और दूसरों को भी माफ़ करना है और खुद से प्यार करना है। जब तक आप खुद से प्यार करोगे नहीं करोगे ना, तब तक दूसरे भी आपसे प्यार नहीं करेंगे। और अपने आप को माफ़ कीजिए, अपने आप को किसी चीज़ के लिए ज़िम्मेदार मत ठहराइए, बार-बार अपने आप को दोषारोपण मत कीजिए, है ना। और अपने आप को हील कीजिए। अगर कोई चीज़ है, कोई इशू है आपकी लाइफ में, तो उसको हील करने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट जो कार्ड है वो है फॉलो your dreams. अपने ड्रीम्स को फॉलो करें। जो भी आपका ड्रीम है, जो भी आपका सपना है, उसको फॉलो करें, उस एम्बिशन को फुलफिल करने की कोशिश करें। तो अपने ड्रीम्स को फॉलो करें, जो भी आपका सपना है उसके को फॉलो करने की कोशिश करें, उसको फुलफिल करने की कोशिश करें। साथ साथ नोटिस that special person, आप उस स्पेशल पर्सन को नोटिस कीजिए। जिस इंसान को आपने पहले कभी इग्नोर किया है उस पर्सन को नोटिस करना स्टार्ट कीजिए कि वो आपको क्या कहना चाहता था, वो आपसे क्या बात करना चाहता था, उसका उद्देश्य आपकी लाइफ में आने का किस बात को लेकर था, मतलब वो क्यों आना चाहता था आपकी लाइफ में। तो उस इंसान को आपको नोटिस करना है, क्योंकि हो सकता है कभी-कभी हम किसी अच्छे इंसान को अपनी लाइफ में इग्नोर कर देते हैं, है ना, जो हमारे लिए बहुत बेनिफिशियल हो सकता है। तो उस इंसान को नोटिस कीजिए जिस इंसान को आपने कभी इग्नोर किया था। नेक्स्ट जो कार्ड है वो है see God in all things. सारे चीज़ों में, सारे जीवों में, हर चीज़ में आपको ईश्वर को देखना है।
हर एक चीज़ को, हर एक वस्तु को आपको ईश्वर से जोड़ना है या ईश्वर को उस, उन वस्तुओं में देखना है, है ना। तो जब हम इस तरह से देखते हैं ना तो हमारे मन में एक प्रेरणा उठती है, हमारे मन में एक पॉजिटिविटी आती है, ईश्वर के प्रति आस्था जो है हमारी बढ़ती है। साथ साथ ऑब्जर्व your attitude, अपने एटीट्यूड को ऑब्जर्व कीजिए कि आपका एटीट्यूड कैसा है। क्या आप पॉजिटिव हैं, क्या आप नेगेटिव हैं, कैसा एटीट्यूड है आपका, पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अपने एटीट्यूड को समझिए। क्या आप नेगेटिव इंसान तो नहीं हो, क्या आपकी सोच नेगेटिव तो नहीं है, क्या आपके सोचने समझने का तरीका तो नकारात्मक नहीं है जिसकी वजह से आपके काम डिले होते हैं। तो आपको वो चीज़ें ऑब्जर्व करनी है। अगर आप पॉजिटिव होंगे ना तो डेफिनेटली आप पॉजिटिव चीज़ों के तरफ अट्रैक्ट होंगे और जीवन में सारी चीज़ें आपको देर सवेर ज़रूर मिलेंगी। चेंज डायरेक्शन, अपना डायरेक्शन, अपनी दिशा बदलने की कोशिश कीजिए। तो अगर एक तरीके से काम नहीं हो रहा है तो आपको दूसरा तरीका अपनाना चाहिए, है ना। चेंज, अपना जो डायरेक्शन है, जो करने का तरीका है, उसको बदलना चाहिए। तो हो सकता है कि आपके जो काम टल रहे हों, जो आपके काम पोस्टपोन हो रहे हैं, वो ठीक हो जाए, है ना। तो अपने अ, सोचने का, अपने चीज़ों को ट्रीट करने का, बिहेव करने का तरीका जो है वो चेंज कीजिए। Take steps to get healthy, आपको हेल्दी रहना है, आपको फिजिकली हेल्दी रहना है। जब हम फिजिकली कहते हैं ना कि healthy mind lives in a healthy body, तो अगर आप शारीरिक तौर पर हेल्दी हैं तभी आपका माइंड भी हेल्दी रह पाएगा। अदरवाइज़ आप उसी चीज़ों के बारे में अ, सोचते रहेंगे तो आपका माइंड जो है वो बहुत मैसअप हो जाएगा। तो आपको हेल्दी डाइट प्लान करना है, आपको एक्सरसाइज करनी है, आपको योगा करना है, मेडिटेशन करो, वॉकिंग करो, डाइटिंग करो, मतलब हेल्दी फूड खाओ। ऐसा नहीं कि हम खा रहे हैं वो चीज़ स्वाद के लिए खा रहे हैं और पता पड़ रहा है हमारे शरीर में जाकर वो चीज़ हमको नुकसान पहुंचा रही है। तो जो भी चीज़ें खाएं वो हेल्दी हो, स्वाद पर मत जाइए क्योंकि अंदर जाकर वो चीज़ आपके लिए जहर बन जाएगी। तो उन चीज़ों को अवॉइड कीजिए जो आपके लिए जहर है। तो आपको हेल्दी डाइट प्लान, हेल्दी रहने के लिए स्टेप्स जो है वो लेने चाहिए। ईट हेल्थफुल फूड्स, आपको हेल्दी फूड खाना चाहिए। कौन-कौन से हेल्दी फूड होते हैं? जैसे कि फ्रूट्स खाइए, सैलेड खाइए, पानी ज़्यादा पीजिए और स्पाइसी फूड को अवॉइड कीजिए, प्रोटीन्स लीजिए और मिल्क लीजिए, ड्राई फ्रूट खाइए, है ना।
ऐसा फूड खाइए जो हेल्दी हो। और आजकल अल्कलाइन वाटर भी चला है। अल्कलाइन वाटर आप कैसे बना सकते हो? कांच की बॉटल ले लो और उस कांच की बॉटल में आपको जो है खीरा जो होता है ना, खीरा काट के आप डाल दो। एक गाजर जो है आप उसमें काट के डाल दो। लेमन के कुछ पीस आप उसमें काट के डाल दो। आप उसमें पुदीना डाल दो, आप उसमें धनिया डाल दो। और इस तरह से जो वो वाटर है वो अल्कलाइन, बारह घंटे लगते हैं जब आप ये सब चीज़ें डालोगे उस पानी में, तो बारह घंटे लगते हैं उसको तैयार होने में अल्कलाइन वाटर को। तो वो जो है ना आपके पेट के लिए गुड बैक्टीरिया क्रिएट करता है उस पानी में, और वो पानी आप दिन भर पीजिए ताकि वो आपको हेल्दी रख सके, है ना। और कोशिश कीजिए इस बॉटल को आप नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर पे रख दीजिए। घर का जो नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर है उस कॉर्नर पर आप इस बॉटल को रखिए और उसका पानी आप पीजिए डेली। लेकिन बारह घंटे अगर आपने तैयार, सपोज़ आपने रात में उसमें ये सारी चीज़ें डाली हैं, तो सुबह वो पानी आपका जो है पीने लायक तैयार हो जाएगा। दिन भर उस पानी को पीजिए। वो जो सब्जियां बचती हैं आप उसको गाय के लिए जो है वो एक साइड कहीं पर गाय को खिला दीजिए, गाय के लिए रख दीजिए। फिर से आप रात में फिर से न्यू वाटर जो आप तैयार करेंगे। दिन भर वो थोड़ा थोड़ा पानी आपको एक लीटर दो लीटर जिस भी कंटेनर में आप बना रहे हैं, दिन भर में उस पानी को आपको कंज्यूम करना है। तो इससे जो है आप हेल्दी होंगे और सारी कुछ अगर कुछ आपको बीमारियां छोटी मोटी परेशान कर रही हैं तो वो ठीक होती नज़र आएंगी। Practice the art of transformation. अपनी लाइफ में एक पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आइए। मतलब ट्रांसफॉर्मेशन कैसा? आपको एक रूटीन बनाना है, आपको एक डिसिप्लिन बनाना है कि हमको ये कार्य तो डेली हमको इतने समय करना है। आप डिसिप्लिन जब तक अपनी लाइफ में नहीं बनाएंगे तब तक आप अपनी लाइफ में एक पॉजिटिव चेंज लेकर नहीं आ सकते। नोटिस सटल चेंजेस, जो छोटे-छोटे चेंजेस हैं ना उनको नोटिस करना। तो अपनी लाइफ में छोटे-छोटे चेंजेस आप कैसे ला सकते हो? देखिए बहुत सारे कलर थेरेपी भी होती है, है ना। उस कलर थेरेपी के थ्रू जो है आप अपनी लाइफ में चेंज ला सकते हो। सपोज़ आपको लगता है कि आपका मार्स प्लेनेट आपका जो है मेल्फिक है, है ना, तो आपको क्या करना है, अपने जो वार्डरोब है उसमें आपको रेड कलर के कपड़े जो है पहनना स्टार्ट कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपका हार्ट चक्रा हील नहीं है तो ग्रीन कलर के कपड़े आप पहनना स्टार्ट कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपका बुध ग्रह ठीक नहीं है, है ना, बुद्धि की कमी है आपके अंदर, है ना, तो ग्रीन कलर के कपड़े। अगर आपको लगता है आपका जुपिटर आपका स्ट्रांग नहीं है तो आपको पीले कलर के कपड़े जो है पहनने चाहिए। जो कपड़े मतलब हर कलर आपको पहनना चाहिए, हर कलर कुछ ना कुछ आपको जो है हीलिंग पावर देता है, मतलब हीलिंग चेंजेस आपकी लाइफ में लेकर आता है। ये नहीं कि अब आप एक ही एक कलर, अगर आप एक ही एक कलर के ज़्यादातर कपड़े पहन रहे हैं मतलब उससे रिलेटेड प्लेनेट जो है वो आपका ख़राब होगा, इसीलिए आप उस कलर के कपड़े ज़्यादा पहन रहे हैं। तो किसी भी कलर को ज़्यादा मत पहनिए, सारे कलर पहनिए ताकि सारे प्लेनेट के एट्रीब्यूट्स आपके जीवन में आ सके, है ना, आपकी लाइफ में आ सके, आपकी सोचने समझने की शक्ति जो है वो एनहेंस हो। तो ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।